आउब बिल्लाहिमिने शेटवान रौजीम बिसमिल्लाय रह्मान रहीम असलाम लेकुम दोफ्तों मैं हूँ मुफिन दफा और आप लोग देख रहे हैं 24 और 7 टीचर्व ऑनलाइन दोफ्तों हमारी इंग्लिश कंप्रिहेंशन की क्लाफ चल रही है और आज उस फिरिफ का हमा साथवां लेक्चर है दोफ्तों आज की क्लाफ में हम बात करने वाले हैं वर्ड्व फॉर्मेशन के हवाले से हम आज की क्लाफ में देखेंगे कि इंग्लिश के वर्ड्व कैफे बनाये जाते हैं दोफ्तों आज की क्लाफ शुरू करने से पहले हम यह देख लेते हैं कि हमन अपनी पिछली क्लास के अंदर क्या पढ़ाता दूस्तों पिछली क्लास के अंदर हम लोगों ने referencing के ओपर बात की थी और मैंने references से related आपको एक example भी दिखाई थी और बताया था कि जब भी हम किसी word की बजाए reference को use करती हैं तो वो उस पिछले word की तरफ पॉइंट करता है और हमारे जो पेराग्राफ है उसको हम बेहतर या उसकी ब्यूटी को बढ़ाने के लिए रेफरेंसिव का इस्तमाल करते हैं और बजाए इसके के हम बार बार वही वर्ड रिपीट करें तो इसलिए हम उस वर्ड को एवर रेफरेंस पॉइंट कर लेते हैं और उसकी जगा पे कुछ और लिख लेते हैं दोफ्तों उसके बाद हमने बात की थी कनेक्टिव या लिंक वर्ल्ड की उससे डिलेटिड मैंने आपको एक्जेम्पल दिखाई थी और आखिर में एक एक्षरसाइज भी दी थी दोफ्तों मुझे पुरी उमीद है कि आप लो कि यौड ओर में और फ्रॉयशन क्या होती है और कैसे हम अपने इंगली लैंग्विज के वर्ल्स को फॉर्मेट करते हैं दोस्तों आजकि क्लास में हम देखेंगे किस टैंब या बिस वर्ल्ड क्या होते हैं उसके साथ ही हम बात करेंगे प्रीिक्स क्या है और सुभ्त प्र और आखिर में मैं आपको एक exercise दूँगा ये देखने के लिए कि आपको आज की class समझ आ गई है या नहीं आई है तो चलिए हम लोग अपनी class के आगाव करते हैं और हमारी आज की class का जो पहला topic है वो है words formation When we combine the alphabet of any language, जब हम किसी भी language के alphabets को इकठा करते हैं It makes words, तो उससे words बनते हैं and words make paragraph and sentences और फिर वो words जो है वो paragraph बनते हैं या figure बनते हैं The process of joining alphabets is known as word formation और ये जो process है alphabets को जोडने का इसको हम words formation कहते हैं In English language, words formation, we need three things जब हम English language की बात करते हैं और उसमें हम देखते हैं के हमें तीन चीज़ों की ज़रूरत पढ़ती है सबसे पहले है जी prefix दूफ़े नमबर पर temp और दीफ़े नमबर पर फर्व फिक्स है हम अपनी पिछली classes के अंदर जो हमारी early classes थी वहाँ पे हम इनके बारे में पढ़ चुके हैं जो हमने साबके और लाके पढ़े थे दोफ़तों English में हम दोबारा इन्हीं चीज़ों को revise कर रहे हैं तो चलिए हम देखते हैं कि यह जो तीन चीज़ों की हमें वरूरत पढ़ती है यह होती क्या है सबसे पहले है stamp या base word A stamp और base word is a word in its basic form कि इस से मुराद ऐसा word है जो एक जिसकी basic form हो and can be turned into other word और यह दूसरे अलफ़ाव में तबदील हो जाता है with the addition of affix जब हम इसके साथ अक्षिस जोडते हैं There are two main type of affix हमारे पाद दो किसम हैं एक prefixes है और एक subfixes है A prefix is a group of letter added to the beginning of word Prefix में मुराद ऐसा group of letters है जो हम किसी भी word के शुरू में लगाते हैं A prefix is a group of letter added to the end of the word और यह ऐसे अलफ़ाव हैं जिनको हम किसी भी word के आखिर में लगाते हैं अब stamp या base word की हम example देख लेते हैं अब यहां पे screen के उपर आपको नजर आ रहा है एक word care अब आगे देखें उससे हम care भी बना सकते हैं हम care less भी बना सकते हैं हम care fully भी बना सकते हैं और care fully भी बना सकते हैं बट अब इस वर्ड आफ केर फुल केर फुली केर लेस उनका जो base word है यह stamp है वो care है इसी तरह दूसरी मिसाला आपको सक्रीम के उपर नजर आ रही है उसमें आपके पास जो words है वो friends है, be friends है, friendly है, unfriendly है इनका जो base word है वो हमारे पास friend है इसी तरह जब हम कुछ और अलफाव देखते हैं जिनमे love है, lovely है, love able है, loving है तो इनका जो base word है, वो हमारे पास love है दोस्तों यह है हमारा stamp या base word जिस की basic form होती है जो मैंने आपको with the help of example भी समझा दिया कि मुख्लिस जब हम अपने जिन्दगी के अंदर ये अलफाव का इस्तमाल करते हैं, रोज मरा जिन्दगी के अंदर तो उनकी कुछ base word होते हैं या stamp होती है, ये आपको उमीद है समझ आ गया होगा इसके बाद जो दूसरे हमारा word formation के अंदर था, वो था prefix प्रीफिक्स के बारे में वहां पर भी definition दी हुई थी, प्रीफिक्स is a affix and affix which is placed before the stamp ये ऐसा group of letter होते हैं, जो stamp से पहले use किये जाते हैं एक word बनाने के लिए adding it to the beginning of one word change into another word और जब हम उसको stamp के शुरू में लगाते हैं तो उस से वो word change होकर एक दूसरा word बन जाता है for example, आपके पास एक word है d.i.f जिसको हम diff कहते हैं अब इसके साथ अगर हम like लगा ज़ते हैं तो diff एक और word है, like एक और word है तो diff like ये एक और word बन जाएगा इसी तरह diff agree, diff appear तो ये हमारा prefix है यानि हमने agree के सामने like और appear से पहले कुछ लगा दिया है तो like हमारा base word या stamp है और उसके साथ हमने एक prefix जोड़ा है जिसको हम diff कहते हैं तो वो dislike बन गया इसी तरह एक और word है जिसको हम कहते हैं re अब re जो है वो हमारा prefix है उसको जब हम appear के साथ लगाएंगे तो re हमारा prefix है क्योंकि ये हमने शुरू में लगाया है और appear जो है वो हमारा stamp ये word है तो वो reappear एक word बन जाएगा इसी तरह re counting है re act है इसी तरह एक और word है जिसमें हम I am लगाते हैं impossible, improve, improper इसी तरह हमारे पाफ एक और word है जिसको हम miss कहते हैं miss misleading, miss guide, miss use तो ये हमारे पाफ और words बन जाते हैं जब हम उनके साथ prefix लगाते हैं शुरू में इसी तरह आपको आखरी screen के उपर example नवर आ रही है जिसके अंदर pro लिखा हुआ है अब यहां पे profession, proactive, program अब इन अलफाव में देखें कि इन सब के शुरू में हमने prefix लगाया तो ये जो दो अलफाव थे उन से एक तीसरा word बन गया तो दोस्तो जब भी हम किसी word के शुरू में कुछ लगाएंगे तो उसको हम prefix कहते हैं इसी तरह एक होता है हमारे पास prefix अब prefix क्या होता है जैसे हमने prefix के बारे में पढ़ा तो उसमें हम शुरू में base word के साथ लगाते थे एक word तो उससे एक तीसरा word बन जाता था लेकिन prefix के अंदर हम आखिर में एक लफ़ लगाएंगे तो उससे हमारे पास एक तीसरा word बन जाएगा अब इसकी example भी आप लोगों को सक्रीम के उपर नज़र आ रही है पहला word है able अब शुरू में देखें अच्चीव हमने लिखा हुआ है तो अच्चीव एबल कमफर्ट एबल पोर्ट एबल तो ये आखिर के अंदर यूज़ हो रहा है तो ये हमारी सर्व फिक्स की एक्जेम्पल है इसे तरह दूफरी एक्जेम्पल आपको सक्रीम पर नज़र आ रही है इसी तरह अगर हम उसके साथ ब्यूटी का लव लगा देते हैं तो ब्यूटी फुल ग्रेट फुल तो ये हमारे पास सर्व फिक्स की एक्जेम्पल है इसी तरह अगला जो वर्ड है वो है लेफ अब देखें यहां पे हमने फ्रेंड लेफ टियर लेफ फियर लेफ तो ये हमने इसके साथ फुल फिक्स को जोड़ा है इसी तरह अगला जो वर्ड है वो ल वाई है अब देखें क्लेर ली फियर ली और ली इसी तरह अगे एक आखिर में आपको वर्ड नज़र आ रहा है आई ल वाई अब इजी, ली, हैपी, ली, लीजी, ली तो ये हम डिफरेंट फिक्स जोड़कर अपने नए वर्ड बना सकते हैं तो इसी तरह हमारे पास जो है इंग्लिश लंग्विज के अंदर तीन चीफे होती है वो मैंने आज आप लोगों के साथ शेयर की है इसमें एक सर्फिक्स है, एक स्टेम्प या बेस वर्ड है और एक हमारे पास प्रोफिक्स है तो दोस्तों यहां पे आपको आज की क्लास की एक्सरसाइज नजर आ रही है आप जल्दी से अपने नोट बुक ओपन कर लेजिए यहां पे बीस आपको अलफाज लिखे हुए नजर आ रही है पहले जो दस अलफाज लिखे हुए हैं उनमें डी, डिस, ई, ए, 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 ल, मिस, न, प्री, प्रो, री और अन लिखा हुआ है और जो पहला वर्ड है उसके साथ मैंने आपको बना कर भी दिखाया हुआ है डी से डी, क्रीज, डी, फ्रीज, तो ये दो अलफाज बन जाते हैं डी से तो आपने क्या करना है आपने इन प्री, फैक्षिव को लेकर कुछ अलफाज दो-दो बनाने हैं अगली जो राइट साइट पर आपको दस अलफाज नज़र आ रही हैं उनके आखिर में मतलब एज़ा फिक्स मैंने कुछ वर्ड लिये हैं उसमें A, L है, E, R है, E, F, T है, F, U, L है, Y है, N, E, F, F, I, N, G, I, B, L, E, L, F, R, L, Y है आपने इन फिक्स को लेकर कुछ अलफाज बनाने हैं और एग्जेंपल के तौर पर मैंने आपको पहला वर्ड जो है, वो बनाकर दिखा दिया है, E, L है, तो कमिकल, कैमिकल, कमर्शल, तो ये मुख्लिफ अलफाज बनते हैं, तो आपने ये जो नीचे फिक्स दिये हुए ह आपने इन का इश्टामाल करते हुए दो दो अलफाज बनाने हैं, तो दोस्तो आज की जो exercise है वो ये ही है, के आपने इन प्री fixes को लेकर और सेFlexes को लेकर दो दो अलफाज बनाने हैं, दोस्तो ये थी हमारी आज की class, हम जल्दी से summarize कर लेते हैं, कि आज की class में हमने क्या पढ़ा है आज की क्लास में हमने वर्ड फार्मेशन के उपर बात की है हमने बेस वर्ड और स्टेम्प के हवाले से पढ़ा है हमने प्रीफ इक्षिव पढ़ा है उसकी एक्जेंपल मैंने आप लोगों को करके दिखाई है और आखिर में आपको एक एक्षरफाइव दी है नहीं रोख सकता दोस्तों अगर आपको मेरी इंग्लिश की यह पसंद आ रही है तो आप उन्हें लाइक कीजिए अपने दोस्तों के सब शेयर कीजिए जिनका इंग्लिश कंप्रिहेंशन सब्जेक्ट है और कमेंट्स के सूरत में अपना फीडबैक दीजिए और मेरे चैन मॉफिन भाई को इजावत दीजिए थैंक यू वरी मच्छ दौफ्तों अलाहाफिव